मैं वेलकम करता हूँ सभी students, सभी parents जो NEET 2024 में होने जा रहे हैं और आप सभी इस workshop में जुड़े हैं, उन सभी का मैं जो है वो तरह दिल से स्वागत करता हूँ इस workshop में हम बात क्या क्या करेंगे, क्या discuss करेंगे तो सबसे पहले जो है वो हम बात करेंगे most important topics and chapters, नीट exam के लिए कौन कौन सी है वो हम बात करेंगे second जो है, we will discuss about 30 days में कौन सी trips और tricks यूज़ करें कि 600 प्लस marks ले पाया या 700 प्लस students life की problems क्या होती है और उसके solutions क्या है यनि कि इस दर्मियान आपके कौन कौन से problems आ सकते है, आ रहे है और उसके solution क्या हो सकते है, वो मैं आप सभी के साथ share करूँगा mcq उसके कैसे solve करने है, उसके बारे में मैं आप सभी के साथ बातचीत करूँगा, strategy तीन घंटे की जो exam होने वाली है तीन घंटे 20 minutes, 200 minute, 180 mcqs, 720 marks की आपकी 7 में को उसमें कौन सी आप strategy यूज करें कि आप जो marks आने वाले हो, उससे 100 plus marks ला पाओ next बात करते है, role and responsibility, यानि कि parents को भी क्या करना है और क्या नहीं करना है, वो भी बात करेंगे तो यह सारे topics मैं next two hours में जो है, वो cover करने जा रहा हूँ, अगर आप really excited है to know, to gain, to learn, to understand all the things जो मैंने बताया, यह सारी चीज़े समझने के लिए, जानने के लिए ready है, तो आप excite का यह लिख्ये group में ताकि मैं आगे बढ़ू, really great, thank you very much for the reply and response, मिताली, राजेश, इतने ज़्यादा लोग है कि मैं फटा फटा रिप्लाइ कर रहा है, हैत्वी, निलोफर, मुसकान, मयूर, thank you very much, so let's start, सबसे पहले चीज़ आपको जो समझनी है, मुझे बतानी है वो यह है, कि आपने नीट एक्जाम देने जहार है, 35 days, 30 days, for example, है आपके पास, 7th में को एक्जाम देगे, 3 गंटे की एक्जाम होगी, 180 म से क्यूज होगे, 720 marks, लेकिन इसके पीशे आपने जो मैनत की है, वो है 2 स साल, 2 साल अलड़ी कुछ ना कुछ तो किया है, कोई ना कोई क्लास गया है, practical exam दिये, theoretical exam दिये, board exam दिये, intermediate exam दिये, school की exam दिये, tuition की exam दिये, online exam दिये, बहुत कुछ कर लिया है, sufficient कर लिया है, लेकिन is equal to, अभी का जो एक मैना है, वो उसके equal है, यानि उसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए, और is equal to 3, यानि कि वो exam के 3 गंटे, देखे, 15 साल के अंदर जो जो लोग मेरे पास counselling में आते हैं, लास्ट 5 साल में जो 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 लोग आये हैं, उन्होंने मुझे एक simple चीज़ बोली है, कि सर पता नहीं क्या हो गया, बच्ची या मेरा बेटा या मेरी बेटी या फिशुडन जो आते थे, वो बताते थे, कि सर 700-600 marks मेरे जो है, गुजराती नहीं बोलूँगा, क्योंकि गुजराती सबको आती है, और हिंदी बोल रहा हूँ ना, और आप मैं स्टार्टिंग में बता चुका हूँ कि हिंदी में क्यों बोल रहा हूँ, गुजराती नहीं, सो दो साल में जो हम मैनत करते है, यानि कि जो सुडन्स आते वो कहते कि सर पता नहीं क्या मिस्टिक हुई, क्या प्रॉब्लम हुआ, अभी तक मेरे जो मोग टेस्ट में दे रहा था, उसमें 600 marks आ रहे थे, 600 आ रहे थे, 700 आ रहे थे, किसी के 720 आ रहे थे, लेकिन पता नहीं क्या हो गया, लास्ट मंत में क्या हुआ पता नहीं, जो एक्जाम था उसमें क्या हुआ पता नहीं, एंड होता यह है कि विकाज आट रिजन उनके marks बहुत कम आ गया, आपने भी अगर ऐसा सुना है, तो लिखे कि ऐसी चीज क्या होती होगी, क्या mistake होती होगी सब में बहुत अच्छे marks थे, लेकिन कुछ ना कुछ गडबड होती है, majority students की जो एक मेनी की planning होती उसमें, तीन गंटे की जो exam होती उसमें, और उसकी विज़े से काफी students और parents को यह face करना पड़ता है, अगर आपने यह सुना है, ऐसा कुछ भी सुना है, तो आप एगरी का A लिख दीजिए, chat box में, yes, एगरी का जो है, वो A लिख दीजिए, कि यह problems होती है, तो कहने का जो मतलब है, बहुत important होता है, और वो में समझाऊंगा आपको next slide से, कि देखे, cricket में 20 और की में 50 की है, 10 की है, या जो भी है, है ना, उसमें 6 बोल होते है, लेकिन जो last match, last hour होती ह है, ना, 6 बोल होते है, वो बहुत important role play करते है, वैसे ही for example, आप एक race में दोड़ रहे है, जिसमें 25 लाग भारत देश के students attend करने वाले ये exam, गुजरात के approximately 1,70,000, और इस exam में last moment पे आपको आप ही बता दीजिए, कि जो ये एक महीना बचा है, वहाँ पे आपकी speed बढ़नी चाहिए, या कम होनी चाहिए, हर चीज में, आपकी competition level जो है, अपने आप से बढ़नी चाहिए, या कम होनी चाहिए, आपका concentration बढ़ना चाहिए, या कम होना चाहिए, आपके study hours बढ़ने चाहिए, या कम होने चाहिए, of course, ज्यादा होने चाहिए, बढ़ने चाहिए, same thing, for example, आपको Mount Everest या चोटिला या जुनागर का डुंगरा जो है वो फत्य करना है तो जब आप आप imagination कीजिए कि आप वो परवत चड़ रहे हिमाली का परवत चड़ रहे है या फिर जुनागर का डुंगर चड़ रहे है या चोटिला का या फिर पावागर का by for example जो steps बने होते है उसके through तो starting में आपका जुस्सा काफी होता है और फिर जैसे जैसे हम उपर पहुंचते आते हैं मंजिल से करीब पहुंचते है पैर का आपने लगते ठकावट होती है बहुत सारे problems आते है yes or no if so then type yes why in chat box कि yes कि भी ऐसा होता है मंजिल जब करीब आने लग तो ऐसा ना हो इसलिए ये webinar ये workshop ये seminar ये workshop ये webinar जो बोले बहुत important है क्यों कि मैं आप सभी को ये strategy बताने वाला हूँ कि ये एक महिने में आपको भागना है कैसे क्या strategy यूज करनी है क्या tips यूज करनी है क्या tricks यूज करनी है और साथ में ये भी बताने वाला हूँ कि वो ज गंटे जहां पे आप फाइनल मेश खेलने जा रहे हो जहां पे आप अपने पुरे दो साल तीन साल की मेहनत का निचोड निकालने वाले हो 180 MCQ सॉल करने वाले हो 720 मार्स के लिए फाइट करने वाले हो तो वहां पे क्या स्टेज यूज़ करनी है and that's why this workshop is important और मैं request करूँगा कि आगे कि मुझे one and half hour का जो workshop है उसमें आप अपना camera हो सके तो on रखेगा अपना microphone mute रखेगा आराम से state position पे बैठेगे तो कि जितनी अच्छी position में बैठेगे उतनी मेरी सारी बाते आपके दिमाग के अंदर जाएगी आसपास आवाज ना हो ऐसी जगापे या room में बैठेगे हो सके तो earphone use कीजे ताकि मैं आपको आप मुझे अच्छे से सुन पाए mobile अपना एक जगापे रख दीजे ताकि आप focus कर पाए कुछ ना कुछ notes लिख पाए और जब जब मैं आपको बोलू तो आप please chat box में लिखेगा क्यों कि मैं चाहता हूँ कि आपको मैं जो बता हूँ आज वो सारी चीजे जो है वो आप याद रखे so chat box में reply ज़रूर से कीजेगा and learning attitude से आपको मेरे साथ जुड़ना यानि कि आज आज आपको कुछ सीखना है मैं ये भी बता दू कि आज जो end तक मेरे साथ जुड़ा रहेगा उनको ये तीन चीज गिफ्ट मिनने वाली है एक सबसे पहली चीज वो है mind map यानि कि physics chemistry biology 11th और 12th के जो आपको revision में बहुत helpful कर सकते हैं जब आप mcqs solve कर रहे हैं और ना आए mcqs कुछ confusion हो तो उसका use बहुत हो सकता है short notes आपको revision में मदद रूप हो सकती है और last 10 साल के papers जो English और गुजराती दोनों medium में available है 10 साल के NEET exam में जो already पूछे गए वो सब कुछ आपको मिलने वाला है free of cost इस workshop के बाद तो please connect रहेगा ये पूरे 35 दिन जो बचे हैं आपके पास और इस पूरे workshop में के बाद workshop में और workshop के बाद और exam आपकी NEET की जब complete होती है साथ में 6 बज़े तक आपको एक sentence आपके दिमाग के अंदर घुसा देना है वो है focus on what you have भाई आपके पास जो है जो syllabus है जो chapters है जो unit है जो आपने किया है please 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 उस पे ही focus करे guys मैं again and again करूंगा this is the key of success this is the main point of the this workshop 700 marks वाले students को मैंने देखा है 500 पे आके अटक गए because उन्होंने last month में कहीं और focus किया कोई और chapter पे focus किया कोई और books पे focus किया कोई और crash course पे classes पे कोई और books पे material पे focus on what you have दो example देता हूँ चितेंद्र मा जी जिनका नाम सुना होगा आपने छीनी हथोड़ी से पुरा पहाड़ 50 km बड़ा खोद के रख दिया अपने आप से कैसे possible हुआ भाई सोच सकते थे कि मेरे पास ये नहीं है मैं ये करता हूँ मैं वो कर लूँगा मैं ये फर example जैसी भी बंगवा लेता हूँ ये कर लेता हूँ नहीं उन्होंने जो था उस पे focus किया और इसलिए उनके उपर movie भी बनी और उनको बहुत बड़े-बड़े सनमानों से सनमानी भी किया गया है वैसे ही बहुत सारे examples जो है इसी base पे होते यानि कि जो last moment होती है ठीक है last जो जगा होती है last month होता है या तीन गंटे जो exam होते हैं अगर आप उस पे focus करोगे जो आपके पास नहीं है आप हमेशा दुखी होने वाले हो stress होने वाले हो चिंता में डुपने वाले हो बहुत सारे issues होंगे और जो है वो भी गुमा बैठोगे यानि अगर आप cycle चला रहे हो और आपने देखा कि पास में से कोई Mercedes लेके जा रहा है और आप वो सोच में पढ़ गए accident हो सकता है वाई साब so please remember this sentence for the next 35 days और 7th में के साम को 6 बज़े तक आपको उसी जगह पे focus करना है focus on what you have focus on what you have okay so focus का F और what you have यानि कि F U F U लिखके भेज़े मुझे चैट बॉक्स में ताकि आपको मैं समझ पाऊं कि yes आपने ये दिमाग में घुसा दिया क्योंकि मैं अभी बताऊंगा सारी चीज़े क्योंकि मुझे नहीं पता आपकी कितने माक्स आने वाले है आपकी इतने माक्स कीए है and all the things तो मैं all over बता रहा हूं आपको और हो सकता है कि आप जो है उसको जो आपके पास नहीं है उसके उपर focus करने लगे तो तो फिर ये workshop का कोई मतलब भी नहीं रहेगा great thank you very much for the great reply thank you very much so focus on what you have now next important चीज जो मैं बताना चाहूंगा वो यह है कि we are going to start means अभी main बात के आते कि need 24 जो exam है उसकी primary बाते करेंगे primary में मैं बात करूं उससे पहले मैं आप से जानना चाहूंगा कि आप कौन सी city से जुड़े है मेरे साथ और approximately आप क्या सोच रहे don't worry मैं आपके 100 प्लस marks करूंगा आज आज 10 बजे से पहले हम अलग होंगे उससे पहले मैं guarantee दे रहा हूँ आप खुद से बोलेंगे कि यह हैं 100 प्लस सूरत से है UP से जुड़े हुए है मेरे साथ भाउनागर से है great भाउनागर पालनपूर से सूरत से great भाउनागर पालनपूर पाटन great सूरत वडनगर विशनगर great thank you very much for the reply approximately कितने marks आ सकते आपके आप सोच रहे है 100 प्लस करके बोलना don't worry मैं कर दूँगा आज के workshop में कर दूँगा भरूच एमदाबाद great thank you very much for the reply मैं mark जानना चाहता हूं कि approximately कितने mark सोचे don't worry I'll give you the all solution just 600 प्लस great 510 लिखने में कुछ नहीं जाता है 720 में सा आट सो लिख दो कोई बात नहीं मैं कर दूँगा 720 में सा आट सो नहीं हो सकता भाई तो थोड़ा व्याज भी लिखना थोड़ा सा रिदनेबल लिखना 600 प्लस great 450 great great thank you very much 700 great 600 great 450 great 500 wow great 600 great thank you very much for the reply now let's start with the need 24 दिखे यह जो एक्जाम है उसमें 200 MCQs आपको आने वाले हैं उसमें से 180 आपको must attend करने है ठीक है 720 मार्स की यह एक्जाम है offline mode में होती है यानि कि pen और paper लेके नहीं जाना है वहाँ से देंगे objective type यानि कि चार options होते है एक question चार option उसमें से एक सही है यानि कि answer आपके सामनी होता है next 200 minute है आपके पास 180 MCQs solve करने के लिए याद रखेगा 180 MCQs solve करने के लिए 200 minute है यानि कि per MCQs आपके पास एक minute है physics, chemistry, biology में से ही questions आने वाले हैं तेरा language में different different exams होती है एक marks यानि कि एक सही हुआ तो 4 marks मिलेंगे गलत हुआ तो minus 1 और अगर आपने छोड़ दिया नहीं attend किया तो कुछ plus नहीं होगा कुछ minus नहीं होगा यह strategy के लिए जरूरी इसलिए मैं revise कर रहा हूं बता रहा हूं आपको आगे मेरी बात तभी समझ में है कि जब आपने यह सारी जीज़ा सुनी होगी तो अभी बात करते हैं syllabus की तो chemistry, physics, biology, biology में zoology और botany की बात करते हैं तो 35 plus 10, A session, B session दोनों का मिला के 180 mcqs total questions हुए और 720 marks जिसके लिए आपके पास 3 गंटे और 20 minutes यानि कि 200 minutes है और उसके लिए syllabus की बात करते 11, 12 का physics के total 20 unit, chemistry के 20 unit और biology के of course जो है screen पे देख रहे हैं वैसे 10 units जो आपकी exams में इस में से questions पूछे जाएंगे और I think आपको पता होगा कि इस साल जो exam होगी इस में से ये questions, ये topics, ये chapters, ये syllabus में से निकल गया है तो अभी आप जो डेड़ महीने में एक महीने मे जो revision करेंगे, उसमें ये बात आपको ध्यान रखनी है भाई, कि ये chapters के MCQs नहीं पढ़ने हैं आपको, ये chapters पे focus नहीं करना है, okay, next बात करते है most important topics and chapters for the NEET UG exam, यानि कि अभी हम track पे आ रहे हैं, जो आप सुनना चाहते है, जो जानना चाहते है, तो most important topics ऐसे कौन से है, chapters और उसकी analysis के base पे आप अगर ये 35 days महनत करो, अच्छे से 30 days महनत करो, तो definitely आपको जो marks आने वाले हैं, उससे ज्यादा आ सकते हैं, क्योंकि एक planning है, एक properly planning है, तो आईए जानते हैं सबसे पहले, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, वो है biology की बात हो रही है, देखें ये लि सबसे पहली जो कॉलम है, यहाँ पे सुनने की ज़्यादा जरूर हो थे आपको, समझने की ज़्यादा जरूर हो थे, क्योंकि अगर आप लिखने में बाढ़ जाएंगे, तो what I want की भी आप अच्छे से बाढ़ जाईए, अपनी जगा पे और अच्छे से सुनिए, तो यहा जो है, उनके लिए यह बाइलोजी के जो इजी टॉपिक्स है, बट बहुत जादा इंपोर्टन इसलिए क्योंकि इसमें से जादा, more than 5 MCQs from each टॉपिक्स पूछे जाते हैं, अगर आपने बाइलोजी के इतने टॉपिक्स कर लिए, तो बाइलोजी के जो आपके सिलेबस है यानि कि जो स्कोर है, वो हाय हो जाएगा, सेकेंड जो है, इंपोर्टन तो है, लेकिन डिफिकल्ट है थोड़ा, सभी स्टॉटन्स के लिए, वो टॉपिक्स है, जो यहां पे लिखे गए, less important but easy, less important, यानि कि कम पूछा जाते हैं questions, number of questions इन्स टॉपिक में से, और less important and difficult, तो इससे क्या होता है कि आपको ये डेड़ महीने की strategy बनाने में helpful होगा सब, कि किस तरीके से आपको कहां पे ज़्यादा focus करना है, कहां पे कम focus करना है, कहां पे time ज़्यादा invest करना है, कहां पे कम time invest करना है, वैसे ही हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं, chemistry, तो chemistry में important and easy topic, यान लेकिन the problem is that कि उसमें, question तो ज़्यादा पुछ जाते हैं, लेकिन problem यह है, उसमें से वो है difficult, less important but easy, and less important difficult, तो यहां से आपको पूरी strategy planning करने में, 35 days planning करने में helpful होगा, पता चलेगा कि important and easy वाले है, वो पहले complete करो, क्योंकि वहां से ज़्यादा score आपका है, वो ले लेंगे, difficult वाले हैं, उसको थोड़ा सा बाद में, that's what the, you can decide, same physics, all over subjects, most of the students के लिए physics difficult होता है, लेकिन अगर आज जो मैं strategy बताऊंगा, जो आगे बताऊंगा कि chapter wise कौन, कितने questions पूछे गया है, तो उसके base पर पता चले जागा आपको कि yes, you can decide, you can find out your, यानि कि आपके पांस जो है, focus on what you have, तो उसमें से ही, for example, आप 600 के student हो, तो आप अपने पहले 600 जो है, उसको खीच लो, उसका revision date महीने में, जो ये एक महीना है, उसमें कर लो, तो physics के important and easy topics आप देख रहे हैं, less important ये वाली जो column है, इंपोर्टन बट थोड़ा सा difficult है, less important and difficult, तो of course less important difficult पे ज़्यादा focus करने क जरूरत नहीं है, अगर आप 600 प्लस तक पहुंचना चाहते हो, तो ये first three column ही आपने कर ली तो बहुत important हो जाएगा, बहुत बहुत अच्छा हो जाएगा, next बात करते हैं कि इन तीनों का sum up करे, तो ये तीनों की अगर ये chapters गिनो आप, तो ये जो आपके सामने चार्ट है न आप Physics, Chemistry, Biology कर लो, क्योंकि High Scoring जिसमें से ज्यादातर frequently questions पूछे जाते हैं, ज्यादा questions पूछे जाते हैं इसी topics में से, तो अगर आप important chapters, ये most time पी अगर आप कह सकते हो दूसरे शब्दों में, तो ये तीनों कॉलम के आप अच्छे से, जो है, वो set कर दो, तो आपको लगत में, जो student है, वो बताए, जो chapters, topics लिखे है, वो revise करने में, actual में, आपको क्या लगता है कि कितना दिन लगेगा, कितना दिन, कितना टाइम लग सकता है, प्लीज, comment inbox, chat box में बताएगे मुझे, कितना टाइम लग सकता है, as for you, ये सभी चीज़े revise करने में, जो easy भी है, but important है, yes, great, thank you very much for the reply, thank you very much, दिखे, अगर आपने अच्छे से पढ़ाय की हुई है, तो not more than 10 days, अगर आपने एक भी बार पढ़ा हुआ है, तो not more than 10 days, और मैं आपको short notes भी भेज रहा हूँ, और revision वाली चीज़े भी भेज रहा हूँ, और mind map भी भेज रहा हूँ, आपको strategy भी बताने वाला हूँ, आग कर सकते हो, और उसकी strategy भी बताने वाला हूँ, आगे बात करते हैं, next है, एक यहाँ पर जो देख रहे हैं, वो है important chapters for NEET, botany के 11th class में से, यहाँ पर लिखे हुए वो topics और chapters लिखे हैं, उसमें से कितने questions पूछे गया है, on an average, लास चार साल की average है यह, ठीक है, और उसमें से कि कितने marks आपको मिल सकते हैं, और उसका weightage कितना है, this is the worst, most IMP, तो भाई देखो, आप जो है, यहाँ से यह भी पता कर सकते हो, कि यह 15 days में कहां focus करना है, चाहे आपने सब कुछ पढ़ लिया हो, 50% ही पढ़ा हो, 60, 70 doesn't matter, तो जो high score वाला है, वो chapters, वो topics, अगर आपका cup of tea हो, तो definitely उसको आप आगे syllabus में बताऊँगा कि कैसे weekly schedule करना है, कैसे daily, उसमें set कर दो, और जोड़ते जाओ, जोड़ते जाओ, जोड़ते जाओ, 720 में से 500, 600 यह जो आपका target है, वहाँ तक आप definitely पहुँच सकते हो in this one month, तो यह 11 की बात है, जो आप देख रहे हो, plant physiology में से for example, 11 क syllabus में से, बात हो रही बाटनी की, 8 questions on an average पूछे गए हर साथ, और उसमें से अगर देखा जाए, तो marks 32, यानि कि 32 marks तो आपने अपने pocket में रख लिए, सिर्फ एक ही chapter topic पढ़के, तो वैसे ही high scoring topic और chapter 11 वाले ले लो, फिर उसके बाद बाटनी के SM 12 वाले देखो, सबसे पहले genetic or evaluation 10, ऐसे 5 questions तो आप अभी मुझे बोल दोगे, जो genetics के repeatedly पूछे जाते, तो वो 40 marks ले लिए, और यहां से for example 32 marks, कितने 70 जितने marks आगे आपके pocket में, अगर आप नीचे total देखोगे, तो देखें, बाटनी में 11th और 12th का, देखें, तो almost बाटनी वाला जो पार्ट है, 11th और 12 का same है, यानि सारे chapters को properly आपको divide करना है, smartness use करनी है, दिमाग use करना है, कि high scoring chapters side में ना रह जाए, और वो time table भी बना के दे रहा हूं, पूरा 4 week का, और उसमें जो sat किया है, वैसे आप अपना खुद का भी बना सकते हैं, तो that's why this weightage is important, कितने questions पूछे गए और कितने marks आप अ अब zoology का देखो, भाई human physiology में से 12, 14 से 15 questions आते हैं, minimum, और human physiology prime topic है, जो आपका 11th class का है, next zoology में जाए 12th का, 12th का, जो है class 12th का, तो उसमें देखिए आप सबसे ज़्यादा questions किसमें से पूछे जाते हैं, तो सबसे ज़्यादा questions जो है, वो biology human welfare में से, hard questions, on an average, इससे ज़्य ज़्यादा भी आ सकते हैं, इससे थोड़े कम भी, एक दो, एक दो माइनस, प्लस माइनस होंगे, लेकिन ज़्यादा नहीं होंगे, और इस वे में आप वेटेज डिसाइड कर लो, next chemistry की बात कर तो 11th और 12th, जो आप देख रहे हैं, तो organic chemistry में 11th और 12th का, अगर आपको कोई for example, guys, मैं simply यहाँ पर एक बार और कहना चाता हूँ, कि आप मैंसे कुछ students ऐसे होंगे, जिनको for example, aromatic compounds अच्छे नहीं लगते, तो पर छोड़ दो, for example, polymers अच्छे नहीं लगते, तो छोड़ दो, कोई बात नहीं, आपको यहाँ पर calculation करना है, यानि that's why मैंने बता है कि focus on what you have अगर आपके पांस nike के अच्छे सूज नहीं, तो इसका मतलब यह नहीं कि आप दोड़ नहीं सकते हैं, अगर आपके पांस एक chapter नहीं है, दो topics नहीं है, कोई चीज नहीं है, तो इसका मतलब यह नहीं कि आप score नहीं कर सकते हैं, and that's why you need to focus, यह chapters, इसलिए मैंने starting में बता ह कि आपको क्या करना है, जो आपके पांस है, उसमें focus करना है, और उस strategy से चलेंगे, तो definitely successful हो पाएंगे, नेक्स बात करते हैं कि इन और्गनिक केमेस्ट्री, तो इन और्गनिक केमेस्ट्री में देखिए तो सबसे ज़्यादा 12th में से ज़्यादा पूछा जाता है 11th के comparison मे जब और्गनिक केमेस्ट्री में 11th वाले chapter थोड़ा सा है, ज्यादा questions ज्यादा पूछे जाते हैं, तो इस वे में भी आप cover कर सकते हो, आगे बात करते हैं कि भी physics की, जो आपको ज्यादा तर लोगों को पसंद नहीं होता है, लेकिन आप देखो, कि first 3 वाले जो है, उसमें स zooming process होता है, आगे detail में बात कर रहा हूँ ना भाई, टेंशन मतलो, physics का नाम आते ही गबराने लगते हो आप लो, टेंशन मतलो, तो physics का भी इस तरीके से आप properly planning कर सकते हैं, तो यहाँ पे जो मैंने बात की आप सभी से, वो यह कि, कि this is the important thing, 11th और 12th का syllabus पूरा है, NCRT की इतन 80% आपका है, तो 80% में से focus on what you have, और उठा लो, और set कर लो उसको, अब आप बोलेंगे कि sir, कैसे हम 30 days, 35 days जो यह बच्चे हैं, उसमें कैसे यह सारा revise करें, तो अगे मैं यह कहूंगा, जो आपको है, उसको मैं जो बताने जा रहा हूं, उसमें set करना है, ठीक है, कैसे revise कर सक पूरा time table, 30 days का, और everyday का क्या time table होना चाहिए आपका, वो भी बताने जा रहा हूं, लेकिन मैं उसके लिए चाहता हूं कि आप अगर, valuable समझ रही है information को, तो type V in chat box, यहनि कि 30 days, 35 days में इन सभी को कैसे divide करना है, और क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, और everyday का कितने hours का कैसे time table होना चाहिए, सुबह उठने से लेके रात को शाम तक, great, thank you very much for the reply at everyone, thank you very much, तो देखे, week number one, जो for example, कल या पर सो से start करो, so for example, तो सबसे पहले start your study from the difficult subjects, ठीक है, तो difficult mostly सभी का physics होता है, तो सुबह उठती ही physics से start करो, फिर इसके बाद chemistry और फिर इसके बाद biology, और यहाँ प उस six days में आप यह देखेंगे तो nearby 350 marks to 400 marks cover कर रहें इन सभी topics, एक ही week में 400 तक पहुंच सकते हो, यह जो planning दिखा गया है, उस topics को आपको complete करने in one day, then second day, then third day, then fourth day, then fifth and six, seven day जो topics आपने पढ़ लिये, last six days में, वो साथवे दिन आपको उसकी mock test देनी है, मैं आपको यहाँ पर एक छोटा सा example भी दे दू, कि जो आगे हम बात करेंगे, सुबह से लेके शाम तक क्या time के बलोगा, उसमें मैंने एक अलग से slot रिखा है, कि everyday, सुबह उठते ही, रात के जो भी time तक आप पढ़ो, तो उसमें क्या करना है, आपको difficult subject से start करना है, ठीक ह यहाँ पर जो लिखे हुए है, वो पांच topic आपने complete की है, उस पांच topic के आपको minimum 15 से 20 mcqs each and every topic के करने ही करने, फिर उसके बाद chemistry किया, chemistry के जो topic है, फटा फट रिविजिन करना है, देखो पढ़ा हुआ है, आपको concept याद करना है, अब पढ़ाई कैसे करना है, और पढ़ फट उसकी notes जो लिखे है, उसको cross verify करो, फटा फट notes बना और rough notes, और discuss करो, अपने आप से पूछो, बार बार वही questions एक दो बार पूछो, और जो चीज, for example, confusion वारी लग रही है, जो आपको नहीं समझ में आ रही है, उसको दीवाल पे चिपका दो, मैं short notes बेज रहा हूँ, mind map जो है, वो useful होगा, क्योंकि एक पूरा chapter एक page पे आ जाएगा, जो आपको per day, रात को सोने से पहले revision में helpful होगा, तो इस method में, यानि कि इस तरीके से आपको पढ़ाई करनी है, theory plus mcqs, theory plus mcqs, theory plus mcqs, और 6 दिन के बाद, 7 वा दिन, ये सब कुछ revise करना है, short notes में से number 1, और एक पूरी 180 की mcqs की, इसी topic में से निकालके exam देनी है, याद रखेगा, ये week number 1 की बात होगी, अब number week number 2, यानि कि दूसरा week, यानि कि 7 days के बात की बात कर रहे है, 8 दिन के बात की बात कर रहे है, तो यहाँ पे physics में कौन से chapters पढ़ने है, chemistry के कौन से, और इस sequence को मैंने, इस कुछ difficult वाले हैं, लेकिन वो high scoring है, तो उससे क्या होगा कि आप अगर second week तक पहुंच गए, तो 500 प्लस तक पहुंच जाएंगे, और यहाँ पे एक revision का slot लगाया हुआ, देखिए, fourth column, वो revision का slot यह है, कि आपको क्या करना है, पीछे जो last week में पढ़े है, उसको भी फटा-फ which is the second week, thank you very much, great, great for the reply, thank you, thank you, so second week जो है, वो second week में क्या करना आपको, कि again difficult subjects, then chemistry, then biology, हो सकता है, कि किसी का chemistry difficult हो, तो आप उसको पहले डाल दीजे, उस वे में time table पूरा बनाईए, now even six day, यानि कि 13 दिन के बाद जो चौदवा दीन आएगा, 14th day, वहाँ पे again आपको क्या करना ह जो पिछले वाले छे दिन के chapters, topics थे, ये छे दिन के chapters और topic और उसका आप 180 MCQs का test देंगे, then third week, तो third week में जो है वो chapters, मैंने क्या किया कि पूरा 11-12 syllabus डाल दिया है, लेकिन again मैं यह कहूंगा कि focus on what you have, जो आपके पास है, उस पर ही revision कीजेगा, अगर आपको for example 600 plus marks आगे तो आपकी CT MBBS की fix है भई, 650 आगे तो बहुत अच्छी बात है, ओल इंडिया लेवल पर आ जाओगे, 700 आगे तो 100% final ओल इंडिया लेवल, तो यहाँ पे थोड़ी strategy से चलना है, यह ना हो कि 600 की आने छोड़ दो साइड में, और focus रहे आपके 120 कैसे बड़े, 120 कैसे आए और इस आपके 600 जो आपके आने वाले थे वो भी ना है, थर्ट डे अगें, सारे डिवाइड किया गए छे दिन में, अगें रिविजन है, पिछले वाले विक का, और जो सेवन्थ डे, आप 180 की MCQC test देंगे, तीनों विक का सभी topics और chapters के MCQC होने चाहिए, ताकि बार बार देखो, आपका 3-3 बार रिविजन हो रहा है, 3-3 बार रिविजन हो रहा है, that's important, और the fourth, the most important, जिसमें highly scoring topics and chapters है, सिर्फ और सिर्फ वही topics आप revise करेंगे, और उसके MCQC देंगे, और last week में, minimum 2-3 आपको 180 MCQC test देनी चाहिए, this is the what 4 week time table, यह 4 week आपके पास है, उससे ज़्यादा timing है, तो याद रखेगा, कि आपको इसी वे में जाना है, simply modification बताओ, मैं simply अगर revise करूँ, तो यह है, कि आपको क्या करना है, first week में, जो highly important और easy topics है, उसको लो, second week में, आपको जो है, difficult है, लेकिन important है, उसको भी साथ मैड कर दो, third week में, easy and less important वाले, और fourth, यानि कि mixing में, जो है है, वो difficult, but easy, sorry, easy, less important, but difficult है, वो बाले chapters लएगे, साथ में, every weekend मैंने, कि seven day पे आप 180 MCQS का mock test देंगे, daily आपको जो last revision किया, last day पे जो काम किया है, उसका revision करेंगे, and this is the method, जिसकी वज़े से आपको तीन से चार बार एक ही topic revise हो रहा है, और इस वज़े से आप high score कर पाएंगे Now question is that कि minimum कितने घंटे हम ये 35 दिन में study करें, देखिये guys, मुझे नहीं पता आपकी capacity क्या है, मुझे नहीं पता कि आप कितने घंटे पढ़ते हो, मुझे नहीं पता कितने घंटे की क्या है सारी situation, thing is that less than 10 hours will not work, अगर आप चोके पे छक्का लगाना चाहते हो, last winning पे जीतना चाहते हो, तो 10 घंटे तो minimum पढ़ा करनी ही पढ़ेगी और 35 दिन ही करनी आपकी जिंदगी सुदर जाएगी, आपका future बन जाएगा, आप पता नहीं क्या से क्या कर दोगे, गलतिया की है, मैंने इसलिए free मैं चिला रहा हूं, मैं चिला रहा हूं, मैं बोल्ड रहा हूं, ब क्यों ना हो, साहे 500 के क्यों ना हो, 700 के क्यों ना हो, 800 के क्यों ना हो, आपको 10 घंटे minimum, minimum पढ़ाय करनी है, पढ़ाय करनी है, पढ़ाय करनी है, रूम में बैठके मजदूरी करने थोड़ी जाना है, मैं यह थोड़ी कह रहा हूं, मैं यह थोड़ी कह रहा हूं, मैं यह थो तो 10 घंटे में कैसे डिवैड करें, तो भई, highly-vetage subject कोन सा है, biology, तो 50% टाइम उसको दे दो, 12 घंटे पर रहा हो, तो 50% टाइम उसको दे दो, हो सकता है कि आप मेंसे कोई 12 घंटे पर रहा हो, तो that's good thing, 13 घंटे good thing, 18 घंटे बहुत अच्छी बात है, कोई नहीं सो रहा हो, तो पैसे आने वाले तो सोते हैं, हमें पता है कि ये 5 लाग रूपे देगा, parents है, line में यहां पे चुड़े होगे, कि पता है कि ये काम करने से 5 लाग रूपे मिलेंगे, पूरी राच जगते, 10 दिन तक जगते, 15 दिन तक जगते, क्या फरक पड़ता है, कोई बीमार बीमार नह होना चाहिए, रूटीन क्या होना चाहिए, फर एक्जांपल ये आपके उपर डिपन करता है, मैं ऐसा नहीं मानने वाला हो कि भी दिन में ही पढ़ना चाहिए, रात में ही पढ़ना चाहिए, सुबह अल्ली मॉर्निंग उठके पढ़ना चाहिए, या फिर comfort zone आपका कौन सा है, उसमें पढ़ना, लेकिन, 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 ये 35 डेज, ये 35 डेज, ये 35 डेज, सुबह, दुपहर के 12 बजे से रात को 6 बजे, 5 मिनिट के लिए भी नहीं सोना है, 12 बजे से लेके रात के 6 बजे तक 5 मिनिट भी नहीं सोना है, क्यों? क्योंकि आपकी biological clock set होनी चाहिए, आपका 7 में को जो exam होगा, वो कव होगा, एक बजे आप होल मेंटर हो जाएंगे, 5 बस कर बीच मिनिट पे फ्री होंगे, ये 6 बजे तक बाहर आएंगे, तो अगर आपकी सोने की, खाने की, रेस्ट करने की, बात करने की, मोबैल इस करने की, टीवी देखने की, आराम करने की, गप्पे मानने की, रिल देखने की, सो अपनी बाड़ी को, अपने दिमाग को, अपने हाथ को, अपने पैर को, अपने आख को, अपने बाल को, अपने हर चीज को पता होना चाहिए, 12 to 6 is a battle time, भाई यूद लड़ना है, चाहे 200 मार्स के students क्यों ना हो भाई, आपको तैयारी करनी है, है ना, तैयारी करनी है, आप ये भी नहीं किया तो वो 200 पे जाएगा, तो ये तो रूल सो रूल है, 12 से 6, 12 से 6, याद रखो, लिखो 12 से 6, in chat box, you will not do anything, accept the study, यानि आप सुबा उठके पढ़ो तो मुझे कोई problem नहीं है, ये time table follow करना, रात को देर तक पढ़ना है, मुझे कोई problem नहीं है, कि 12 से 6, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाए, 12 से 6, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाए, ठीक है, तो इस time table को generally लेना है, generally ये है कि आपको परड़े 3, परड़े 3 subjects पढ़ने है, यानि कि सबसे पहले start करना है, difficult subjects, यानि कि physics, अगर वो difficult है, फिर chemistry और फिर biology से फाइदा ये होगा, difficult subjects का डर धीरे धीरे गायब होगा, आपका confidence level बढ़ेगा, हो सकता है कि भी आप एक गंटे से जादा ना पढ़ पाओ, तो कोई बात नी, फिर chemistry ले लो, फिर उसके बाद biology ले लो, लेकिन end में biology रखने से फाइदा ये होगा, कि आपको concentration level बढ़ेगा, hours of study आपकी बढ़ेगी, आपका stamina बढ़ेगा, जो है मैं आगे बताँगा, एक health, एक महीने का planner भी है, जो आगे बताता हूँ, then first subjects, theory, mcqs, theory, mcqs, theory, mcqs, यानि की physics, तो उसकी theory पढ़नी है, फटा-फट जो अमने time table set किया होता है, एक महीने का उसके base पे, उसके mcqs solve करने हैं, ताकि दो बार revise हो जाए, same thing chemistry, same thing for the biology, then आपको अगर सोना है, 6-7 गंटे इनफ है, डेली की थोड़ी बहुत भाई, 10-15 मिट योगा कर लेना, meditation कर लेना, भगवान का नाम ले लेना, mentally strong होके, और 5-10 मिनिट, 15 मिनिमम, अपने room में, loudspeaker on करके, अच्छे से music या earphone डालके, नाच लेना, वो exercise हो गई, जिम जाने की ज अभी सिर्फ और सिर्फ, 10-15 मिट मॉर्णिंग में पूजा पाड कर लो, या meditation, योगा थोड़ा बहुत deep breathing कर लो, और शाम को सोने से पहले, 10-15 मिट डांस कर लो, नाच लो, क्यों, क्योंकि पूरा दिन mental work किया होगा ना वाई, तो रात को नीन में भी फिर वही physics chemistry biology आएगा overthinking problem होगी, नीन नहीं आएगी जल्दी से, जल्दी से relax नहीं हो पाओगे, तो उसके लिए 10-15 मिट अगर physical body हला ली, exercise कर लिया, तो क्या होगा, you will get relaxed और आपको deep sleep अच्छी नीन दाएगी, 35 दिन, आप कैसे भी अच्छे इंसान हो, बुरे हो, कमीने हो, कुते हो, जो भी I don't care about, but 35 दिन भाई कर लो, किस्मत चमक जाएगी, दुनिया बदल जाएगी, बोल रहा हूँ, ये करने से होगा मिस होगा, वरना मैं अमदावाद में बैठा हूँ, address भेज रहा हूँ, आके थपड़ बाल लेना भाई, कि मैं 35 दिन किया, कुछ नहीं, कुछ नहीं हुआ सर, ब ऑजने से मिन्निममं, मिनिमिमं, मिनिमिंुम, बाकी के अवर्स में सब कुछ औगा, अभी मम्मी बापा परिशान कर रहे है, रहा है, मेरे गर में एनवार्मेंट नहीं मीं जा बो नहीं, सब नोटन के अभी, अभी मेरे पास और 45 मिन्ट से उसमें सारे solution लाऊंगा भाई, दीरे दीरे लाऊंगा, अभी हमने आदे तक ही पहुचे है, अभी बता रहा हूं मैं आपको क्या करना है, तो अभी next topic आ रहा हूं, students life की problems and solutions, उसके solution क्या हो सकते हैं, अगर आपको यह जानन है, देखो जो reply करेंगा ना, उसको सारी चीज़ याद रहे जाएगी, sensory organs, जितनी यूस करोगे, उतनी चीज़े आपको याद हो जाएगी, आपको याद रहेगी, so students life की problems और उसकी solutions की बात करें, तो उसमें, उससे पहले है, मैं shortly, फटा फट मेरे बारे में बता देता हूं just in one minute, बाकी की सारी information PDF के तुरू बेजूँगा, YouTube पे देख लेना, Google पे सर्च कर लेना, ओमेजु कौन मेरी संस्तरा है, जिसका नाम है, आपका dream को reality में convert करना, last 18 साल से हम काम कर रहे है, private limited company है, WHO कहता है ISO recognized, मेरा खुद का dream है, कि आप जैसे students के dream जो है, वो complete करना, 6.7 lakh students को guidance दे चुका हूँ, मैं खुद All India PMT, NEET, PG जैसे competitive exam या world level की 122 exam जो है वो दे चुका हूँ, और MD physician, DNHE, DGOS, CFE जैसे 122 degree छोटी मुटी है, अभी मेरी Mdavad में 2 hospital है, और अभी जहां पर मैं बैठा हूँ, वो मेरी hospital में बैठ के ही आपके साथ बाचित कर रहा हूँ, इसके अला में आज education related और health related करता रहता हूँ, free of cost, last 17 साल से, कोई भी चार्ज लिए भी ना, कोई भी पैसे लिए भी ना, different different medias में भी अभी जैसे result आते जाएंगे, वैसे मेरी articles आप सब मीडिया में, news में, news channels में, सब भी जगा पे देखेंगे, internationally हमारी जो संस्ता है, वो type किया हुआ है, 122 university, 22 देशों से, और 800 से ज़्यादा अभी doctor बन चुके है, उसमें बहुत सारे PG भी clear कर चुके है, बहुत सारे different different countries में doctors बनके subtle down हो चुके है, study planner जो आपको बहुत helpful हो सकता है, ये डेड मेने के planning में, और वो आप buy कर सकते है, Amazon के ओपर से, जो लिखेंगे study planner, उसकी link जो चुका हूँ, लिख चुका हूँ, 30 days का अगर आपको plan करना है और motivate रहना तो ये exam planner जो है, वो आपको help करेगा, वो ऐसा दिखता है in short, और उसमें आगल motivation notes भी होती है, जो आपको, I mean, बहुत सारे boost up देगा, motivate करेगा, और पीछे की site, यहाँ पे आप उस दिन का time table लिख सकत आपको admission लेना है, तो वो हमारी संस्था का काम है, एक unique course चलता है, जो आप neat exam दे देंगे, तो उसके बाद यह join कर सकते है, pre medical training camp, जिसमें हम आपको train करता है, ताकि अब medical college में जाके चुक्के पे छक्का लगा पाए, चाहे आप MBBS में जाने हो लिए, dental, homeopathic आरे हो एदिक मे सो यह मेरा short introduction था, यानि कि qualified person हो भाई मेरी बात पर सुनना, जानना, बहुत सालों का experience ऐसे ही नहीं आगे आपके सामने और बताने लगा, students life के problem जो है वो और उसके solution, तो देखे आपका basically क्या थोड़ा time concentration रहता है, फिर उसके बाद concentration नहीं रहता है, MC के उसके बारे में, है दूसरा, दो option में से एक option सही लगता है, गलत लगता है, दो option में ही सब confusion होती है, topic पता होता है लेकिन answer नहीं आता है, दूसरी thoughts में चले जाते है, first 10, 15, 20 MC के solve के सर फिर उसके बाद concentration level डाउन होने लगता है, answer पता होता है, फिर भी वो pen है ना, कापने लगती कि सर negative marking है, आत है प्रशनल लेकिन confused हो जाते है, ऐसे problems किस किस को हो रहा है, लिखना chat box, yes, yes, solution बताने जा रहा हूं कि how to solve MC कूज, यह सबसे बड़ा problem है, दीखें, दुनिया की सबसे अगर आप देखा जाए तो it's easiest exam, easiest exam, the method exam easy है, क्योंकि question सामने है और उसका answer भी सामने, तो यहाँ पे जो examiner होते हैं, वो question ऐसे तरीके साट करते है, उस तरीके सा option साट किये जाते है, कि आप लोग यह गलतिया करें, तो आपको क्या करना है, कि आपको MC को solve करने की technique पता होनी चाहिए, तो technique number one यह है बाई, कि यह जैसे question है, उसके options कभी भी मत देखो, याद रखो technique number one, options कभी भी द सबसे पहली सोच, दिमाग में यह डालो, कि chemistry, physics या biology का है, कौन से chapter से है, कहां से पूछा गया है, वो page दिखने लगे, वो answer मुसे निकले, फिर उसके बाद option देखो, ताकि आप confusion नहीं होंगे, 100% sure होंगे, और this is the आगल में, आगे में technique बताने वालों कि examination day में जो चोक्के पर छक्के लगाने न, वहां पर यह technique यूज करनी पड़ेगी, तो यह technique number one है, अब technique number two है, कि आपने क्या किया, कि भी देखा कि भी यह जो question था, for example, क्या था, carbohydrate digest occur in the first in, कहां पर एक digestion होता है, तो mouth में होता है, intestines, stomach, none of the above your feet, इसमें नहीं होता है, तो सबसे पहले देखो, biology का human physiology का है, digestion के, अंदर का question है, ऐसा socially है, page दिखेगा, तो मुग के अंदर होता है, सबसे पहले, कहां पर होता है, digestion, कौन सा, MLS, MLS सबसे ज़्यादा कहां पर secret होता है, मूँ में, ESR equation पूछे जाता है, NEET में, है न, pH सबसे ज़्यादा कहां पर होती है, carbohydrate से carbohydrate 6, glucose 6, phosphate, glucose, convert, कहां नहीं देखना है, क्योंकि option से क्या होता है, हम इंसान लाल्चु है, हम लाल्ची इंसान question जैसे होगा, आधे question से तुरन नजर अमारी कहा जाती है, तुरन ती घुम के वहाँ, option के उपर है, यह कौन सा, यह answer होगा, और इस वज़े से brain confused होता है, उसको analysis का time ही नहीं मलता है, तो please remember, never go for the options, क्योंकि हमें पता है, वहाँ पे ही सही answer है, और वहाँ पे तीन गलते और एक सही है, और इस वज़े से हम लोग गलती कर बैठते हैं, so always read two times, options नहीं देखने है, मुह से निकले, फिर उसके बाद option को open करो, अगर यह technique यूज ना हुई, अगर answer नहीं आया, तो second technique वो यह है, कि आपको क्या करना है, option देखने है, उसमें से दो options गलत वाले जो है वो निकालने, देखो आपको यह question से मैं example बताता हूँ, कि stomach में digestion होता है, intestine में तो नहीं होता है, वहाँ पे तो absorption का काम होता है, this and that, mouth और stomach के बीच में confusion है, तो दो गलत वाले निकाल दी, intestine and none of the, this, stomach और mouth में confusion हो रही है, तो आप सोचो कि सबसे पहले कहाँ पे होता है, तो automatically दीरे दीरे वहाँ पे आपा, आ जाओगे, यानि second technique यह है कि दो गलत option पहले निकालो, और जो बाकी के दो बच्चे है, उसके उपर work out करो, so this is the second technique, इसके अलावा क्या होता है कि बहुत सार different type के questions पूछ जाते है, ज्यादा तर linear question होता है, straight forward, statement type, कि भी basic unit of the classification, this and that, it's a short and sweet, but formula calculation, जो time consuming होते है, ऐसे भी questions पूछ जाते है exam में, match and matching, यानि कि आपको क्या करना है कि भी A वाला किसके सामने जा रहा है, B वाला किसके सामने जा रहा है, उसका mix match करना है, matching करना है, ये भी थोड़ा सा time consuming process है, लेकिन easily, easily cover हो जाता है, easily answer कर देख तो आप लो, थोड़ा passion होना चाहिए, more than one statement correct, यानि कि इसमें लिखा होता है कि इसमें से दो answers सही है, ऐसे select करो, then figure वाल equations आते है, then graph वाल equations भी आते है, one line वाल equations भी आते है, देखे, ये strategy जो है ना, इसके लिए मैं workshop करूँगा, जिसमें, या तो फिर मेरी YouTube चैनल पर जाओ, वहाँ पर ये video है, कि MCQs को each and every MCQs type को कैसे tackle करे, है ना, बट ये दो technique है ना, भाई, वो कर लो ना, तो भी 100 प्लस हो जाएगा, guaranteed हो जाएगा, है ना, डरने की जरुतनी है, MCQs के साथ play करो, खेलो, आपको डरने क जरुतनी है, MCQs में सबसे पहली चीज़ आपको ये समझ मेनेज़े कि question भी वहाँ पे है, answer भी वहाँ पे, now, first, never see the options, option के भीना try करो, option के बाद जो है, वो try करो कि भी, ये answer है सही, ये गलत है, नहीं आ रहा है, तो दो गलत पहले निकालो, negative चीज़ है ना, इंसान पहले प करना है, this is the technique, this is my upcoming seminars, चार तारिक को है, आट बज़े से शाम के दसमें, same topic पे है, नो तारिक को है, lively है, online free of cost, और जो exam के MCQs और strategy पे है, वो 30 मिड के होंगे, ये 16 तारिक और 21 तारिक, ग्रूप में update मिलेगी, ग्रूप में आप active रहिएगा, आपके parents को भी कह सकते हैं, वो online ही होंगे ये, और वहाँ पे आप जोइन करेंगे तो, मैं detail में strategy आपको बताऊँगा, जो आपको useful होगी, उस तीन घंटे के लिए, अगर आप जोइन नहीं करते हैं, तो भी problem नहीं है, लेकिन that video जो है, वो available YouTube पे है, जो short है, लेकिन ये जो webinars होंगे, उसमें मैं lively practice होगी, problems होगी, वो link के भेजेंगे, जिसकी presentation में ready करके रखूँगा, ताकि आपका मुझे पूछने में भी आपका time बेचना हो, सिर्फ 30 minutes में more than 300 questions के answers मैं दे दूँगा, और उसका date, time and venue जो group है, उसकी link में chat box में भेज रहा हूँ, वो group और community आप join कर लीजे, उस group और community में आपको सारी information, सारी information हमेशा के लिए, जब तक आपकी उमर खतम ना हो जाए, तब तक मिलती जाएगी, नीट exam छोड़ो, आपका admission process से लेकिए, सब कुछ वहाँ पे उस group में और community में ही सारी information मिलेगी आप, और मैं भी वहाँ पे हूँ, और lively सारे चीज़े जोड़ते रहे ह लेकिन दर लगता है बहुत जादा, exam से डर लगता है, पढ़ने बैठता हूं तो डर लगता है, stress जासा feel होता है, burden लगता है, तो कैसे हम उसको convert कर पाए कि enjoy कर पाए, simple thing is guys, जैसे हम पढ़ने बैठते हैं तो हमारी सोच आती है कि बही लेको, अगर मैंने इस तरीके से पढ होता होता तो अच्छा होता, ये cover कर लिया होता तो अच्छा होता, ये classes, ये notes, ये books, past का thinking, past की सोच, या तो फिर future में, paper difficult आया तो क्या होगा, physics में से ये पूछ लिया तो क्या होगा, MC को stage there है, उसमें ये पूछ लेंगे तो क्या होगा, and that's what the reason हम present moment में, present moment में रही नहीं सकते, भूद कारनों विचारा करवानों, भविश्यों विचारा करवानों, अनेना कारने आपड़े, जे present छे मापड़े मैनत कर वी जुए, जे मापड़े वांच वुए, एक करता दती, अनेना कारने stress tension नो चनम थाए, for example, ये ही एक reason होता है, उसके लावा second reason अगर माने, तो वो है learning attitude, इतने marks नहीं आएंगे, तो क्या होगा, learning attitude ना होने की वज़े से, earning के पीछे भागना है, marks, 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 that will give you the stress and worry and all, तो हमेशा जब भी पढ़ाय करने बैठो, तो सबसे पहली चीज़ आपको क्या करनी है, daily, 35 days, focus on what you have, और learning attitude, मुझे कुछ सीखना है, मुझे ये 15 chapter topics आज complete करने न, तो उसमें से 5 चीज़ जिन्दगी में उतारनी है, by heart करनी है, रात को कोई उठा के पूछ है, तो मैं बता पाऊँ, बस इतना हो, ये अगर attitude होगा, तो कभी भी पसीना नहीं निकलेगा, कभी भी आप tension में नहीं आओगे, 35 दिन क्या 50 दिन क्या, एक साल, दो साल पढ़ लोगे, और the most important thing is that, कि run behind knowledge, not behind the marks, run behind the knowledge, not behind the marks, और इससे क्या होगा, कि आप अपनी study को enjoy करना start कर दोगे, so always run behind knowledge, remember these are the punch lines, और ये सारी एसी punch lines, मेरे desktop planner पे है, ये जो desktop planner है, जो आपकी, ये सारी punch line है, जो आपके daily basis, everyday, जो आप fill करते हो, उसके answer आएगा, और इसके पीछे आप अपना daily time table लग सकते हो, there are so many stickers and everything, enjoy करने की बात है, 30 days को, plan और enjoy, हम गोवा घुमने जाते हैं, या फिर घुमने का plan बन गया होगा, काफी लोगों का, तो उसका पूरा planning होगा, और planning होता है, तब ही stress or tension, difficult subjects है, physics का क्या करूँ, भई, अगर आपके सामने एक ठाली रग दू, जिसमें बहुत सारी चीजे हैं खाने के लिए, तो उसमें से सबसे पहली चीज़ कौन सी खाएंगा, जो आपको पसंद होगी, जो नहीं पसंद होगी, जो सबजी अच्छी नहीं लेग रही होगी कि वो क्या होगा, साइड में रह जाएगी, और वो दीन day by day, day by day, day by day, वो difficult होता जाता है, तो simple thing, daily study का starting, आपको difficult subjects के करना है, physics को छूलो, पैर से छूलो, ऐसे दो मिधा हाथ जोड़ के परातना कर लो, पिर दूसरे दिन उसको खोलने का अमन करेगा, पिर तीसरे दिन उसक को और जदा पढ़ने का अमन करेगा, और दीरे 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 वो subjects आपको, जो है, वो easy लगने लगे हो, अगर आपके teacher, आपके professor, आपके faculty, guru है कोई, और उसने किसी भी चीज़ में gold medal लिया है, तो 90% जिसने जिस चीज़ में gold medal लिया होगा, उसमें, वो चीज़ में, वो school time म या फिर somewhere, वो fail हुए होंगे, या तो फिर वो subjects उनके लिए difficult होगा, उनके लिए वो difficult होगा, तो इसी तरीके से आपको भी, अगर difficult subjects को easy बनाना है, तो start your day or study from the difficult subjects, और फिर देखना चमतकार क्या होता है, daily के multiple subjects पढ़ने चाहिए, क्योंकि हर एक subjects के लिए हमारा दिमाग different different use करता है, आपको ठकावट कम होगी, concentration बढ़ेगा, दस नहीं 12 घंटे पढ़ पाऊगी, लेकिन अगर आप ये planning के साथ चल रहे हैं कि आज 5 दिन हम biology पढ़ ले, फिर 10 दिन हम physics पढ़ लेंगे, गलती मत करना भाई, daily का starting from the difficult subjects और daily multiple subjects होना चाहिए, follow exam pattern, जो मैं बता चुका सुबा 12 बज़े से रात को 6 बज़े तक कुछ नहीं करना है, उससे पहले खाना ठालो, उससे पहले, यानि कि exam pattern को पूरा follow करो, तीन घंटे बैटने की आदट डालो, तीन घंटे 20 मिनिट, वैसे देखा जै तो चार घंटे बैटना है, तो चार घंटे बैटने की तो at least आद वैसे ही हम लोग, होती है आदत कुछ लोगों की, लेकिन वो आदत चेंज करनी पड़ेगी, to get high score, तो कि आफ फाइनल वर्ल का प्रमने खेलने जा रहे है, it's not about that gully महले में जो हम खेलते थे अभी तक, हमारे tuition classes में, school में, वो बात नहीं है, ये बात है कि हम फाइनल में difficult, यानि, adapt your body in the, as per the time table, और उसके लिए मैं टाइम, वो बेज रहा हूँ, आपको OMR sheet के साथ, पेपर, जो पूछे गए है, और उसमें से 20 से 25 परसन MC को तो repeatedly पूछे ही जाते है, तो ये भी फाइदा होता कि, minimum five papers, आपको, जैसे exam में जाते हो, और solve करते है, वैसे ही करना है एक जगा पकड़नी है, वही time table, वही time होना चाहिए दुपेर का, exactly सामने, सामने रख लो, घड़ी, घड़ी रखो, सामने और time के साथ, clock के साथ, second के साथ, सारी चीज़े करनी है, कैसे करनी वो बता रहा हूँ न, क्योंकि भी आगे बताऊंगा, आगे बताऊंगा, revision, maximum focus, जो आपके पास है, उसका जितना revise करोगे, दाने से दाना निकलेगा बाई, बता रहा हूँ, जितना focus, जितनी बार आप revise करोगे, इतना फाइदा है, ये एक महीने में, so maximum revision पर focus कीजिए, focus on what you have, मैंने बता दिया अलड़ी आपको, अलग-अलग अफ़ाए फैलेगी, बाती होगी, ऐसी अफ़ाए और ऐसे लोग जो ये बाती करते हैं, उनसे दूर रहो, simple, ये होगा, difficult होगा, easy होगा, कोई मतलब ही नहीं है, you need to focus what you have, और वो तीन गंटे में भी वही करना है, 720 मह से 720 नहीं लाना है और किसी को लाना है, त और फिर क्यों सब चीज में focus करें, क्यों fake और ये सब चीजों में जाए, और ये 35 दिन, 35 अगर आपको real में, अच्छे marks लाने है, 200 पर्स लाने है, आपकी capacity बढ़ानी है, concentration बढ़ाना है, तो मैं अगर आपकी जगा होगा, तो मैं अपना mobile phone रख दूँगा side में, मैं अपना laptop, सब को side में रख दूँगा, अपना social media side में रख दूँगा, हो सकता है कि मैं उसके लिए time दू, daily for example half an hour, और वो भी fix रहेगा, और फिर उसके बाद देखे क्या चमत क्यार होगा, क्या आपको result मेंता है, just in 35 days, तो कि again मैं वो slide याद करवा हूँ, 2 years equal to 35 days, is equal to that 3 hours, 3 गंडे तो ये 35 days, अगर आपने, doesn't matter कितना पड़ा, कितना नहीं पड़ा, मैं फिर से कहूंगा, तो last में किस speed से दोड़ रहा है ना, उस पर depend करता है, sorry, अगर वो 700 marks वाला इंसान, अपनी speed नहीं बढ़ाएगा, तो वो पीछे रहेगा, और 200-300 वाला सोचेगा कि नहीं बहीं, कुछ नहीं होने वाला है, तो of course उसका कुछ नहीं होगा, लेकिन अगर उसने भी speed बढ़ा दी, इस 35 दिन में, तो वो double तक पहुंच सकता है, double तक पहुंच सकता है, guaranteed, तो कि एक-एक chapter का मैंने बता है कि अगर आप एक topic पढ़ लो ना तो आगे बता चुका हूँ, 30-30 marks आ जाते हैं आपके pocket में, तो क्या आप वो 5 topics पढ़, 5 chapter ऐसे पढ़के आप अपने pocket में 100 marks और नहीं डाल सकते हूँ, क्या बात कर रहे हो या, हो सकता ह दिखा तो दिया सारा, everything is easy, 35 days, guys, 35 days, तो हमने यहां तक बात की, क्या कि अभी ये 35 days में क्या strategy है, उसमें weekly क्या करना है, daily क्या करना है, उसका time table, difficult subjects, students life problems, ये सारी चिज़े, the most important thing, उस 3 गंटे और 20 मिट में क्या करना है, उसकी strategy क्या होनी चाहिए, ये अगर जानना है, तो म अभी तक का हमारा workshop आपको कैसा लगा, great, comment box में मैं वेट कर रहा हूं, कि आप बता है कि अभी तक का, great, helpful, excellent, nice, powerful, great, great, thank you very much for the reply, wow, great, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. तो आईए जानते हैं, कि आपने 35 डेस की मैंने बताया है, वैसे मस्त तियारी की, 10 गंटे से ज़्यादा पढ़ाई की, everyday आपने difficult subject से start किया, mobile laptop, social media पे time waste ने किया, 12 से 6 आपने पढ़ाई की, 5 से ज़्यादा paper set, mock test दी, everyday, रात को सोने से पहले सब कुछ revise किया, 15 मिनिट exercise, something किया लिया, जो जो मैंने बुला सुबा शाम, अब time आ गया 7 में, आप उससे पहले parents जो बहुत करते ना, यह बहुत ही संदर्ड, आप देख लेना कि भी आपके घर से location कब कितना दूर है, कितने रास्ते है, एक दो रास्ते different होने चाहिए, जाके visit कर लो, और फिर उसके नहीं पड़ता, अगर आप same city में ही आपका center है तो, ठीक है, तो करना चाहिए चीज़, लेकिन एक बार आप examination hall में बैठे, आपके pass वो paper दे दिया गया, ओमार्शिक दे दी गई है, now next what, अब क्या, अब यह है कि वो 2 साल की मैनत और यह 35 days की मैनत आपको, आपको अच्छे स बाहर निकालनी है, अच्छे से perform करना है, तो उससे पहले, ask pass follow के pass मत जाओ, क्या कौन कर रहा है मत जाओ, कोई रो रहा है मत देखो, कोई सो रहा है मत देखो, किसी को कुछ हो रहा है मत देखो, कोई चिला रहा है मत देखो, don't care, you just visualize, मैं इसके ओपर 15 minute का एक वीडियो ठीक है, आपके लिए, फिर से मैं मेरी टीम को बोलूँगा कि वो community और WhatsApp community और group का भेज़ देवो, और वो वीडियो आप अगले दिन देख लेना, या फिर दो दिन पहले देख लेना, वहाँ पे यही मैं बात बताऊंगा, it's your ground, आप अपनी जगा पे performance देने जा रहा है, च चार से वाला हो, पांच सो वाला हो, छे सो, साथ सो, आपको अपने बटोरने हैं, आपके marks, आपकी मैनत, आपकी चीज आपने जो मैनत की है, वो लेके आनी है वहाँ से, तीन गटे में, तो दूसरी जगा फोकस नहीं करना है, मस्त आराम से बैठो, अपने माबाप को, अप और फिर उसके बाद जो है, start using this strategy, जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो सबसे पहले, जो मैंने बताया कि यह द्रीस त्री अवर्जी इस इंपोर्टन, और वहाँ पे भी आपको एक ही चीज याद रखनी है, साथ सो बीस में से साथ सो बीस नहीं लाने है, साथ सो बीस में सो 50 आने चाहिए, 400 है तो 450 लेकर आने, 300 है तो 350 लेकर आने, तो फोकस कहा करना है वई, फोकस ऑन वाट यू हैव, तो अगेइन फिर से मैं बताओं, कि टाइम टेबल देख लिजगा, टाइमिंग देख लिजगा, एक बजे से पहले पहुंच जाएगा, एक पंदरा से ओन means examination hall में बैठने देंगे डेड़ बज़े के बाद आपको नहीं 5-20 पे complete होगा यह सारी जीज़ा आपको पता ही है कितने marks की exam है कितना minute से मैं बता चुका हूँ exam में क्या allow है क्या allow नहीं है मैं अगले दिन भी भेज़ूँगा वीडियो फिर से भेज़ूँगा simple thing is that क्या allow नहीं है क्या allow है वो देख लिजगा मैं वीडियो भेजूँगा ठीक है क्या girls के लिए भी same कौन सी चीज़ अलाव नहीं है ताकि आपको वहाँ पर बाहर परेशा ना करे simple thing is क्या लेके जा सकते हो आपका admit card आपको passport size का photograph और आपका ID proof यह चीज़ लेके जा सकते हो इसके लावा कुछ भी नहीं कुछ भी लेके नहीं जाना है वन्ना वो लोग ले लेंगे तो फिर परेशान करेंगे दो क्वेशन पूछ लिया वैसे heartbeat बढ़ गई पसीना ह गया इस वज़े से performance नहीं दे पाएं तो पहले से जानके जाओ कि यह सारी चीज़े आपको लेके नहीं जानी है examination hall में यह लेके नहीं जानी है वहापे सब कुछ देंगे आपको है ना don't worry about now परिशानी ना हो इसलिए देखो फिर बाद में काटा जाता है सब निकाला जाता है जो easy है उसको आप attend करो सबसे पहले फिर उसके बाद chemistry को attend करो और फिर उसके बाद physics को attend करो बहुत important है बहुत ज्यादा important है लेकिन इसकी reality आपको क्या पता चलेगी पता यह जो एक महीने में आप 5 से ज्यादा amok test देंगे ना मैंने जो बताई MC को solve करने की technique वो use करेंगे तब आपको पता चल जाएगा कि yes this technique is working this strategy is working आगे बात करते तो वो है difficult level in the NEET UG exam तो वो कैसे होता है कितने questions easy पूछे जाता है कितने medium होते और कितने difficult होते है यह जानना बहुत जरूरी है guys दुनिया की हर एक exam में और last 10 साल में सारी जो चीज़े हमने analysis की उसमें easiest question जो पूछे जाते है वो 50-60% होते है यानि कि 180 में से 100 MC कूज easy ही होते है easy होते है यानि कि 400 marks आप pocket में डालके निकल सकते हो लेकिन यह पता भी तो होना चाहिए कि 50-60% easy होते है medium यानि कि थोड़ा बहुत time consuming वाले 30-40% होते है यानि कि 70 MC कूज यानि वो 280 marks भी आप cover कर सकते हो लेकिन game खराब जो करता है हर एक student का वो है यह difficult वाले 10-20 वो 30 MC क्यूज और उसका scoring देख लो 120 है अब वो 120 की वज़े से focus on what you have पहले ही उसे भी बोल रहा हूं वा नहीं होता है इस वज़े से सब हाथ से जाता है और फिर बाद में शब जगा जए माता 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 जए मा difficult सब कुछ moderate सब कुछ time consuming नहीं होता है वाई तो मैं आपके सामने तीन option रख दू मैं आपको strategy सिखाना चाहता हूं कि आपके पास 180 mcqs है उसमें से 100 easy वाले है 70 moderate है और 30 mcqs difficult वाले है आपको कौन से पहले आप कौन से mcqs पहले उठाएंगे बताओ चलो comment box में अगर easy उठाने वाले तो e लिखो medium वाले उठाने वाले तो m लिखो difficult वाले उठाने तो d लिखो सबसे पहले कौन से उठाओगे of course easy of course of course easy so 100 mcqs उठा लिए 400 तो मेरे आ गए बही चलो यह college तक तो मैं पहुँच गया तिर उसके बाद medium मैंसे मैं अपने उठा लूँगा 200 वाले या one for example 70 मैंसे 60 40 उठा लूँ सोचो मैं enter हो गया government college तक अगर यह चीज़ भी आपको समझ में आ जाए you need to play guys you need to play आपको लास्ट बोल में छे रन मारने है तो इसका मलब यह नहीं कि हो नहीं सकता हो सकता है हो सकता है boundary पार हो जाए you just need to give trust to yourself कि आप अपने आपको ट्रस्ट तो दो आगे बढ़ते strategy to get high score in need UGA exam तो भई इसमें एक ही strategy round one round two and round three round one में अब biology first layer है या chemistry या physics जो भी round one में question पढ़ा guys मैं बहुत shortly बता रहा हूं try to focus round one में आपने question पढ़ा और मुह से answer निकला बिना देखे that's what the round one उसमें सारे आपके लिए जो easy होंगे वह आप pocket में डालते जाओं वो कितने होंगे approximately guaranteed कितने होंगे hundred hundred होंगे minimum फिर second round में क्या करने आपको यानि कि first round में आप कभी भी time consume देखो कोई भी exam होती नहीं उसमें क्या examine करता है biology का session है ठीक है तो उसमें पहले दो mcqs easy होंगे आप kush हो जाएंगे फिर एक difficult आया अरे बापरे यह तो मैंने पढ़ा ही नहीं था फिर तीसरा अरे यह भी नहीं आता है अरे चोता अरे बापरे यह भी नहीं आता है पांच वह यह भी नहीं आता है तो why you are worry guys focus on what you have आपको round one two and three strategy या तो फिर हुआ यह कि first 5 mcqs बहुत easily फटा फट सॉल हो गये फिर नीचे वाले जो 2-3 mcqs थे उसमें काफी time चला गया अपने घड़ी देखी बाप रे time गया मैं तो पीछे जलीगी मैं तो पीछे रह गया सब आगे चले होंगे don't do all this shit simple thing round one two and three strategy round one में question पढ़ा answer ठोका question पढ़ा answer ठोका जो time consuming है जिसके लिए सोचना पड़ेगा जो formula base है जो graph base है mix base base है time चाहिए जिसके लिए नहीं पता है उसको बोलना है या तो फिर करना है ओम ignore आए बाद में देख लूगा तुझे पहले में अपना है न 100 वाला 400 marks अपने pocket में रख्या तो बेटा फिर बाद में देखते हैं enjoy enjoy that moment and that I will teach you after 10-15 days के बाद तो कि उस time पे वो जरूरी होगा उस time पे उस level पे आप आगे होगे जहां पे मैं आपको enjoy करना सिखाऊंगा उसको गाली देखना सिखाऊंगा उसकी उंगली करना सिखाऊंगा round two round two में आपको क्या करना है 400 approximately मैं कह रहा हूँ कि आपने बटोड ल लगेगा जो फॉर्मूला जिसके option दो गलत निकाल ले होंगे उसमें से एक सही होगा उसके उपर थोड़ा workout करना होगा वो वाले लेंगे वो approximately 60 to 70 हो सकते है इसके 30 हो सकते है वो उठालो उसके उपर workout करो और फिर round three जो difficult है जो सच में शायद आपको पता हो शायद ना हो उ उसके उपर enough time देना है अभी आपको time के साथ पूरी strategy फिर से दिखाता हूँ देखो strategy to get high scoring NEET UG exam क्या है तो यहाँ पे अगर आपने यह strategy use की तो easy वाला जो है वो फटा फट होगा इसलिए आप 40 seconds देंगे per mcqs आपके पास कितना time है एक minute ही है ठीक है ना एक minute तो यहाँ पे आपको यह याद रखना है कि जो 200 minute है 180 mcqs की तो बात कि लेगे 200 minute को भी तो हमें ध्यान में रखना है यहीं गडबड होती है तो 200 minute को कैसे easy वाले जो हो वहाँ पे आपको 40 seconds में answer कर पाओगे तो क्या हो चो medium वाले जहाँ पे थोड़ा सा time ज्यादा देना पड़ेगा वहाँ पे easy वाले में time ज्यादा नहीं बिगड़ा इसलिए वो बचा हुआ time आप medium वालों में डाल रहा है तो वहाँ पे आपके 90 मिल गई यानि कि 60 seconds की जगा पे 80 seconds यानि कि 20 seconds ज्यादा मिल रही है आपको per mc और difficult वाले में और ज्यादा यानि कि 40 plus हो गया एप्रोक्सिमेटली डेड़ मिनिट से ज्यादा time मिल रहा है difficult वाले पे और इससे क्या फाइदा होगा आप ज्यादा concentrate कर पाऊगे ज्यादा marks अपने pocket में रख पाऊगे हमारी strategy क्या होती है आता है नहीं आता है आता नहीं आत दीजिए तो यह मैंने बात बताई तीन गंटे की जो बहुत important थी जिसका मैं एक और 30 minutes का webinar करूँगा आपके question के base पे जिसमें मैं 300 आपके questions लूँगा पूरे भारत देश में से और उसके answer strategically दूँगा और सभी lively with example MC के साथ दूँगा and next बात करता हूँ तो after need exam सर 6 बजे कतम हो जाए फिर क्या करना है फिर घर जाके सो जाना ठीक है घर जाके आराम कर लेना फिर घर जाके वो सारी चीज़ करना जो आपको इस साड़े ती इस तीस दिन में नहीं की फिर सर वो exam का assessment answer की कब आएगी कौन सी website पर आएगी document कौन से prepare करने होगे नीट रिजल्ट कब या merit list कब आएगा application का करने है counseling कैसे होगा merit list, cut off, choice filling, education loan आपका दोस Dr. Umesh Gurger will provide you all the information in your group वो time आएगा तब फिर से ऐसा webinar होगा गर बैठे हुए आप सारी चीज़ ले पाएंगे और offline seminars भी होंगे workshop भी होंगे सब information हमारी YouTube channel subscribe कर लो आज ही वहाँ पे मिलेगी इंडिया की भी मिलेगी, abroad की भी मिलेगी, इंडिया की भी मिलेगी, पाकिस्तान की भी दे दूँगा, नेपाल की भी दे दूँगा, बांगलादिश के भी दे दूँगा जितनी newspaper cutting आएगे वो भी बेज़ूँगा जो notification आएगे form के वो भी बेज़ूँगा सब कुछ वहाँ पे मिलेगा दू जगा पे subscribe YouTube channel, join WhatsApp group, दोनों की link मैं chat box में भी बेज रहा हूँ और वो जो group है उसमें भी बेज रहा हूँ ये करके रखना है सभी parents और students को बस वो सारी चीज़े मैं बता दूँगा तो अभी से date भी fix है मेरी ये offline की है ये सभी cities में मैं आने वालों वडोदरा, जामनागर, भावनागर, सूरत, राजकोट और मववा और इस सभी जगा पे मैं offline भी रहूंगा और online भी होगा पुरे बा नखा रहे, movie देखने जा रहे, गूमने जा रहे, या फिर कोई भी चीज़ कर रहे तो इतने ज़्यादा panic या tension में नहीं होते है, जितना हमने exam के related बच्चों को बोल बोल के, कह कह के, बता बता के, उसको reminder उसको पता है वह नीट exam है, seven को है, तो क्यों हमें बोलना है कि जरूरती नहीं है, आप environment ही ऐसा बनाओ कि वो, सोची है, आज तो पापा ने बोला ही नहीं, आज तो मम्मी बगड़ाद नहीं, आज तो मम्मी एकी दुद नहीं, आज तो भाई बोलोद नहीं, environment, तो क्या करना है, बोल बोल के, और मम्मी पन अगरा हुए, मैं जो है आशा बाई नित वाडा मम्मी ओधा जबर चसतो, छोकरी सामें बीचारी MC कुछ सॉल करती हो, छोकरी सामें MC कुछ सॉल करतो हो, मम्मी फोन करे, मासी नहीं, तमारे चोकरीन के टला हो, हमारे तो जी आचीन हुजन 400 सुदीत पहुँची, तो कई कई ठाकीं गिये नहीं, अपने मा आड़े वारी में तो थोकी देचे लावे रेवादलिया, वहाई पहई पासल रही गाई। उत्री जहीं तो यह चलावी शके गाड़ी। पहले जूता हो बार भांच में जोटा आउ कि देचे कि दोड़ां भावावाण। environment is required माली बनवानू छे मालिक नई अन्य माली नू काम से खातर नाखवानू तमारा बालक ने healthy जमवानू आपो तमारू environment, तमारू health, अलन चलन, तमारी प्रवरूती, तमारी activities बालक ने मजबूर करू जुए कि ए भेकल लाक वदारे वाचे एटला माटेज गुजराती मा कहा अचे कि आपने जे करियान ये बालक करे आपने कहिये एक क्यारेई नहीं करे तो तमें बंद करी दो तमें पन-35 दिवस नों वरत राखो एनिह सामें तो नहीं तो नहीं आज एनिह सामें टीवी नी नहीं सामें मोबाइल नहीं, नहीं सामें गैस्ट नहीं, घरमा, एन्वार्मेंट, पीस्फुल, शान्ती वाड़ो, ये वाँचे एना नीट, बायलोजी, केमेश्टी, फिजिक्स नहीं तम्हें रामाण गीता महाबरत कुरान वाची लिए, तमने ये वाच वानू नौ नौ तो माथू पचाड़ो, पण बोलवानू बंध करो, केवानू बंध करो, काने कर तमारा केवाती कई थावानू, नथी, तमारे एक्टिंग करवी पड़छे, तमें एक्टिंग एवी करो के बई, बाढके ना रूम माँ वाथ तो तमें बार हॉल माँ वाचो, एन्एम कि माने पयओं और है अन्माहारा नाफमी castle पन आद sushi वा सब्सक्राइओ कर आपार में अनध गेस्ट नावाज में फान्स अन्ती गर्णार प्रोबम्मांत्रीया है अंधी आपो क्ल्पी पार्शिस अ करते अट्रीयाधा मढ़ाहा। तो तोर्चरी को जाते हो पहलो फॉर्म भीरू गुज के टनी एक्जामाई पी आंसर किया भी स्वाल किरू ते आज एक पेपर आपो तू पहला क्लासिस मा एमा केटला मार्स आएवा एमा केम 400 नी नीचे जाएवा एमा 500 केम ना थी। डिफिकल्ड था तो पहली ने केम अटल एनवार्मेंट क्रियेट करना ना कि उसके पीशे लगना आज आप काम कीजिए लास्ट तीन साल में जो टॉप टैन में आये हैं उन सभी के यूट्यूब पे कहीं ना कहीं वीडियोज अवेलेबल हैं आप देख लीजिए उन्होंने क्लियर कर बोला होगा कि हमारे लीज़ेज़ के सिरूश, को प्यार से पूछना है कि बेटा आप बता ना बोलना चाहते इन्वॉल्मेंट लेना चाहते तो आप यह कह सकते हो कि बहें आप एक काम करो, जितना हो सके उतना से पढ़ना है तो जो पढ़ रही है तो या फियो पढ़ रहा तो और लर्नि बाप है, तेरी माँ है, तेरा बाई है, don't worry, और वो कोई नहीं है, तो मैं सभी students को बोल रहा हूँ, Dr. Umesh Gujar to Hail, I'll give you that way, आपका कोई भी सप्दा होगा, वो मैं open challenge के साथ कहता हूँ, वो पुरा होगा, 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 चाहे पैसे है, तो भी कर दूँगा, पढ़ रहा है, तो आप भी पढ़ो, mobile users के सामने, जो नहीं चाहते हो, कि आपका बच्चा ना करे, वो मत करो, और जो चाहते हो, करे, जो आप चाहते कि आपकी बेटी या बेटा करे, वो आप खुद करो, फिर देखो अभी शरुआत हो रही है, ऐसी तो पता नहीं, हजारों एक्जाम देनी है, और अगेन मैं कहूंगा कि, ऐसे रिलेटेट में, अल्रड़ी बता चुका हूँ कि, ये वोक्शॉप जो है, जिसकी अपडेट आपको, वाटसअब ग्रूप पे और यूट्यूब चैनल, दोनों सब्सक्राइब कर लीचे, दोनों आप वहाँ पे जूटते रही है, आपको सारी इंफर्मेशन मलती रहेगी, आउ, लास्स स्टेज पे हूँ, पांस या दस मिट में मैं सेमिनार वर्क्शॉप कंप्लीट करूँगा, उससे पहले, अभी तक आपको कैसा लगा वर्क्शॉप, अगर वाउ, फिलिंग आ रही है, तो डबल्यू लिखे, गुड फिलिंग आ रही है, तो जी लिखे, नाइस फिलिंग आ रही है, तो यह न लिखे, देखे, इसमें भी शॉट फर्म में ने डाल दिये, तकि आपका कम टाइम वेस्ट हो, ग्रेट, टाइंक्यों एर्माज, तो एक छोटा सा रिमाइडर दे दू, कि अगर इस वर्क्शॉप में कोई जोइन नहीं हुआ है, तो वो चार तारीक यो नो तारीक वाले में जोइन कर सकता है, पूरे भारत देश में से, इट विल बी फ्री आफ कॉस्स, नमबर वाल, नमबर टू, तो 16 तारीक और 21 तारीक को पर्टिकुलर्ली 30-30 मिनिट का स्लोट होगा, ज्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा, जिसमें 30 मिनिट में आपको बहुत इंपोर्टन स्ट्रेजी जो मैं बता चुका हूँ, एक्जाम के लिए, वो 3 अवर्स के लिए, स्ट्रेजी किस टाइप के क्वेशन को किस तरीके से बीट करना है, एक एक पेपर लेंगे और उसके ओपर बात करेंगे कि एग्जामीनर जो है, वो थोड़ी से ट्रिक यूज करता आपको डराने के लिए, लेकिन आप डरेंगे नहीं क्योंकि आपको स्ट्रेजी पता है, कि आपका सबसे पहले आप बटोर लेंगे, है न, और सेम चीज, आफ्टर नीट, आफ्टर नीट क्या करना है, कौन से मार्क्स पर कहाँ पर एड्मिशन हो सकता है, कौन सी कॉलेज में हो सकता है, सब कुछ, एड्यूकेशन लोन, या स्कोलर्शिप, कैसे क्या मिल सकता है, सब कुछ यहां पर ओफलाइन और ओनलाइन मिलेगा, तो भाई अभी तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं रहती है, और मैं आपको एक गिफ्ट भी देना चाहता हूँ, जो आपको बॉनस है वो तो मिलेगा याभी, उसके अलावा मैं जानना चाहूँगा, कि आपको इस वाक्शॉप से क्या आप पांच चीज़े सीखने को मिली, आप अपना वीडियो भी बना सकते हैं, और मुझे वाट्सअप पे बेज सकते हैं, जो नंबर दिख रहा है आपको उस पे, और नंबर में बेज रहा हूँ, प्लस अगर आप वीडियो नहीं बनाना चाहते हैं, मैं यह चाहता हूँ कि आप वो पांच चीज़ बोले, और आपके दिमाग के अंदर घुश चाहें, और Google Review, यानि कि लिखना होगा वाँ पे, कि आपको क्या पांच चीज़े, जो आप ये 35 डेज में यूज करेंगे, और 100 प्लस लाएंगे, मैंने जो जो चीज़ बोली है, वो scientific है, और definitely 100 प्लस ला सकते हैं, तो उसमें से जिनका Review बेस्ट होगा, उस Review को मैं, जैसे उस Review वाले, फर्स इंसान को मैं मेरा Study Planner, जो 500 रुपे का है, वो मैं Courier कल ही सुभा कर दूँगा, ठीक है, और वो information में, मैं ग्रूप में बेजूँगा कि, इनको मैं जो बेज रहा हूँ, वो Study Planner है, दूसरे इंसान को मैं एक exam, जो हमारा यह है, Desktop Planner, जो Amazon पे उपर अवेलेबल है, वो मैं Courier से बेजूँगा आपको, और Wall Planner है, और Neat की Printed Copy Books भी मेरे पास अवेलेबल है, जो Sellable है, जो मैं Free of Cost आपको बेजूँगा, as a Gift, तो आज का ये Workshop complete हो, तो आपको अपना Mobile सामने रखना है, और पाँच चीज आपको वैल्यूबल कौन सी सीखने को मेली, कैसा आपको ये Workshop लगा, वो आप वीडियो शूट करके बता सकते हैं, नंबर जो लिखा है उस पे बेज सकते हैं, या तो फिर सेकेंड चीज जो है वो है, Google के उपर जाके लिख सकते हैं, ये मुझे मॉटिवेट करेगा, मुझे सिखाएगा, कि येस, I am doing really great work, मुझे ऐसा काम करना चाहिए, और जादा लोगों को हेल्प करनी चाहिए, जो मैं लास 18 साल से कर रहा हूँ, पे भी सारा मट्रियल, बहुत सारा डाउनलोड फोल्डर में है, और इमेल, और the most important thing, आपकी lifeline number, आपका partner, तो ये वाले जो दो number हैं, वो सेव कर लो, और जिंदगी में जहां पे भी education related queries आए, जिंदगी में, ऐसा नहीं need related ही, नीट के बाद भी admission, फिर वहाँ पे admission हो जाए, उसके बाद भी, if you will connected with our social media platform, WhatsApp group, YouTube, और ये number, तो you will get solution always, 24 into 7, ठीक है, मुझसे बात करनी होतो भी, मुझसे मिलना होतो भी, एक strategy decide करनी होतो भी, need के बाद की सारी चीज़े, सब कुछ, so you must have this number saved as a om education, ठीक है, ये बात रखेगा, याद आप हमेशा के लिए, now, जो मैंने promise किया था, आपको mind map देने के लिए, short notes देने के लिए, तो उसके लिए मैं चाहूँगा कि आप इस number पे, 7069007611, उसमें आप अपना नाम लिख के बेज दीज, आपको link बेजी जाएगी, और group जो है, उसमें भी मैं बेजूँँगा, plus link जो है, वो यहाँ पे भी, वहाँ पे जाके आपको download करे लाने सारा, और वो आपको free of cost मिल रहा है, ठीक है, nearby सभी का costing आप देखे market में, तो आप खुद ही बताएगा, कि आपको यह कितने में पढ़ रहा है, free of cost, of course free of cost, now, जो gift है, after video, feedback, जैसे हैं मैं आज मिलेगा, कल सुबा हम आपको कूरिय कर देंगे, आज ही आपको यह बेजना होगा, या फिर Google Review देना होगा, और उसका screenshot, वीडियो होगा, तो of course, आप WhatsApp करेंगे इस number पर, और Google Review देंगे, तो आपको screenshot बेजना है, तो यह चार चीज़े आपको बेजी जाएगी, जिसको जो number one, first, second, third, fourth रहेगा उसमें, मैं बेजूँगा, next, and the last thing, जो मैं आपको कहना चाहूँगा, कि अगर आप, जहां पे है, जिस stand पर है, उससे आप 200 प्लस करना चाहते है, 100 प्लस करना चाहते है, तो उसकी चावी भी, आपके हाथ में है, बस आपको गुमानी है, चावी number one है, जो आपके पास है, वो focus करो, number one, number two, present moment में रहे के, पढ़ाई करो, पास्ट का, फ्यूचर का जादा मत सोचो, I'll be there, always, learning attitude, कुछ सीखने के लिए, कुछ जानने के लिए पढ़ाई करो, exam pattern को follow करो, 12 से 6, और maximum जो है, आपके पास जो है, उसका revision, revision, revision करो, और फिर देखो, होता है, यानि कि आप परिश्रम करेंगे, पुरुशाद करेंगे, फिर उसके बाद प्रतिक्षा करेंगे, तो परिणाम आपके favor में ही होगा, चाहे जो भी हो, Thank you very much for the joining me, wish you all very very happy exam, really really thank you,